हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय गणित सप्ताह तीस कक्षा पाँच की Worksheet. आज का उपविषय है बच्चों गुणा और भाग। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। पहला प्रश्न है बच्चों, नीचे दी गई तालिका में मंत्री, घुड़सवार और रसोइया की एक दिन की तनख्वाह दी गई है, उनकी जनवरी माह की तनख्वाह का पता लगाइए। तो बच्चों देखिए, आपको इन सभी की एक दिन की तनख्वाह दी गई है, आपसे जनवरी माह की तनख्वाह पूछी है। तो बच्चों जनवरी में हमारे कितने दिन होते हैं? इकतीस दिन होते हैं। तो देखिए बच्चों, मंत्री की तनख्वाह एक दिन की होती है एक सौ पंचानवे रुपये, ठीक है। तो बच्चों जनवरी की कितनी होंगी? इकतीस दिन से हम इसे गुणा करेंगे तो छः हज़ार पैंतालीस रुपये। घुड़सवार की तनख्वाह एक दिन की छिहत्तर होगी, इकतीस होंगे जनवरी में महीने, तो दो हज़ार तीन सौ छप्पन रुपये इसकी तनख्वाह होगी। और रसोइया की तनख्वाह एक दिन की पैंसठ है, इकतीस दिन यानी जनवरी की दो हज़ार पंद्रह रुपये होगी। इस तरह से आप सभी को यहाँ गुणा करके लिखना है। अगला है बच्चों, नीचे दिए गए प्रश्नों को हल करो। अब बच्चों सैंतालीस को हम उन्नीस से गुणा करेंगे, ठीक है। तो देखिए बच्चों कितना आएगा, नौ को सात से करा तिरसठ हासिल छः, नौ को चार से करा छत्तीस, छत्तीस और छः बयालीस। अब एक को सात से करेंगे सात और एक को चार से करेंगे तो कितना हो गया तीन, नौ और आठ, आठ सौ तिरानवे हो गया। इसी तरह एक सौ अट्ठासी को इक्यानवे से गुणा करेंगे तो सत्रह हज़ार एक सौ आठ। तिरसठ को बच्चों सत्तावन से करेंगे तो तीन हज़ार पाँच सौ इक्यानवे और दो सौ पच्चीस को बाईस से करेंगे चार हज़ार नौ सौ पचास। ठीक है बच्चों, तो इस तरह से आप सभी इन्हें गुणा करके यहाँ लिखेंगे। अगला है बच्चों, निम्न प्रश्नों के उत्तर दें। सोहन हर रोज आठ गिलास पानी पीता है, वह फरवरी 2020 में कितने गिलास पानी पिएगा? तो बच्चों देखिए फरवरी में कितने दिन होते हैं, फरवरी 2020 में हमारे उनतीस दिन थे। तो बच्चों 2020 में कितने गिलास पानी पिएगा वो, उनतीस को आठ से गुणा किया तो 232 गिलास।
वह साल 2020 में कितने गिलास पानी पिएगा? तो बच्चों 2020 में कितने दिन थे? तीन सौ छियासठ। तो कितने गिलास पानी पिएगा? 2928 गिलास वो पानी पिएगा। अगला है बच्चों, एक कॉलोनी में रहने वाले 125 लोग रोज़ आठ आठ गिलास पानी पीते हैं। वे साल 2020 में कितना पानी पिएंगे? तो बच्चों वह साल 2020 में कितना पानी पिएंगे? तो देखिए एक साल में 2928 पिएंगे तो 125 लोग कितना पिएंगे? तीन लाख छियासठ हज़ार गिलास वो पानी पिएंगे। अगला है, सोहा का दिल एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है, एक घंटे में वह कितनी बार धड़केगा? तो एक घंटे में साठ मिनट होती है, साठ को बहत्तर से गुणा किया चार हज़ार तीन सौ बीस। एक दिन में वह कितनी बार धड़केगा? तो बच्चों एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, चौबीस गुणा चार हज़ार तीन सौ बीस, तो ये हो जाएगा एक जीरो तीन छः आठ जीरो। अब है बच्चों, एक हाथी का बच्चा एक दिन में बारह लीटर दूध पीता है, दो साल में वह कितना लीटर दूध पिएगा? तो बच्चों बारह गुणा दो गुणा तीन सौ पैंसठ, एक साल में तीन सौ पैंसठ दिन हुए तो इससे गुणा करेंगे तो आठ हज़ार सात सौ साठ लीटर। एक ब्लू व्हेल का बच्चा एक दिन में दो सौ लीटर दूध पीता है तो दो सौ चालीस दिन में कितना लीटर दूध पिएगा? तो बच्चों दो सौ चालीस दिन में वो कितना पिएगा? दो सौ गुणा दो सौ चालीस, यानी कि अड़तालीस हज़ार लीटर वो दूध पिएगा। अगला है बच्चों, कारुण्य ने तीन खेत खरीदे, तीनों खेत का क्षेत्रफल निकालो। तो बच्चों खेत खेत क का ये सत्ताईस है, ये अट्ठाईस है, तो सत्ताईस गुणा अट्ठाईस ये इसका क्षेत्रफल हो जाएगा सात सौ छप्पन वर्ग मीटर। खेत ख का क्षेत्रफल ये छत्तीस है, ये बारह है, तो छत्तीस गुणा बारह बराबर चार सौ बत्तीस वर्ग मीटर। और खत खेत ग का क्षेत्रफल ये सत्ताईस है, ये उन्नीस है, तो सत्ताईस गुणा उन्नीस बराबर पाँच सौ तेरह वर्ग मीटर। तो बच्चों इस तरह से आप सभी को इनका क्षेत्रफल गुणा करके निकालना है। अगला है बच्चों जीवन कौशल बीमा। बीमा का अर्थ है अनुबंध द्वारा कवरेज जिसमें एक पक्ष एक निर्दिष्ट आकस्मिकता आकस्मिकता या जोखिम से होने वाले नुकसान के खिलाफ दूसरे पक्ष को क्षतिपूर्ति या गारंटी देने का वचन देता है।
यह केवल सुरक्षा या सुरक्षा की गारंटी देने का एक साधन है। सरल शब्दों में बीमा एक अनुबंध है, दो पक्षों के बीच एक कानूनी समझौता है, अर्थात बीमित व्यक्ति और बीमा कंपनी जिसे बीमाकर्ता कहा जाता है। इस समझौते में बीमाकर्ता और आकस्मिक आकस्मिक आकस्मिकता पर बीमित व्यक्ति के नुकसान में मदद करने का वादा करता है। दूसरी ओर बीमा धारक बीमाकर्ता द्वारा किए गए वादे के बदले में एक प्रीमियम का भुगतान करता है। अब देखिए बच्चों, हमें बीमे के क्या-क्या फ़ायदे हैं। बीमा का स्पष्ट लाभ नुकसान का भुगतान है। नकदी प्रवाह अनिश्चितता का प्रबंधन करता है जब नुकसान के समय भुगतान क्षमता काफ़ी कम हो जाती है। संविदात्मक और वैधानिक आवश्यकताओं को पूरा करके कानूनी आवश्यकताओं का अनुपालन वित्तीय संसाधनों का प्रमाण भी प्रदान करता है। नीतिगत आवश्यकताओं के कारण नियंत्रण खोने के कार्यक्रम को लागू करने के लिए प्रोत्साहन प्रदान करके जोखिम नियंत्रण गतिविधि को बढ़ावा देता है। बीमा व्यक्ति के संसाधनों का कुशल उपयोग यह निवेश कोष का एक स्रोत प्रदान करता है। बीमाकर्ता प्रीमियम एकत्र करते हैं और उन्हें विभिन्न प्रकार के निवेश वाहनों में निवेश करते हैं। बीमा बीमित व्यक्ति के ऋण के लिए सहायता है। यह उस समय ऋणदाता भुगतान की गारंटी देकर संगठनों और व्यक्तियों को ऋण की सुविधा देता है जब ऋण के लिए संपार्श्विक बीमाकृत घटना से नष्ट हो जाता है। इसलिए पार्टी द्वारा उधार लेने वाले फंड द्वारा ऋणदाता की डिफ़ॉल्ट की अनिश्चितता को कम करना, यह अप्रतिदेय दुर्घटना पीड़ितों और समाज की अनिश्चितता को कम करके समा, सामाजिक बोझ को कम करता है। तो बच्चों, आप सभी को समझ में आया कि बीमा क्या है और बीमा के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो इस तरह से बच्चों आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों अगर आप सभी को वीडियो अच्छा लगा है तो सभी लाइक बटन दबा करके वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करके बताएँ कि आप सभी को वीडियो कैसा लगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जल्दी से जाइए लाल बटन दबाइए और सभी मेरे YouTube channel Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।